स्वागत है दोस्तों आपका confusion 9.2.11 में दोस्तों जैसा कि हम सभी जान गया है कि बिहार में बिहार दरोगा के लिए vacancy निकल चुकी है बिग्यापन जारी कर दिया गया है लेकिन इस बिग्यापन में ऐसा क्या चीज है जिसके कारण हजारों छाद इस form को fill up नहीं कर पा रहे हैं दोस्तों तो वो एक ऐसा चीज है वो देख लेते हैं बहुत लोग का ध्यान नहीं गया होगा तो वो लोग भी देख लें इस वीडियो को और देख लें कि आप इसके अंदर में आते हैं या नहीं आते हैं जो लोग उस condition को fulfill कर रहे होंगे वही लोग form fill up करने के योग्य है और क्या है लोग का आपत्ती और लोग एक group बनाकर protest करने के लिए भी तैयारी कर रहे हैं और तो इस वीडियापन में ऐसा क्या चीज है जिसके कारण हजारो चात्र इस form को fill up करने से वंचीत रह गया है तो चलिए देखते हैं जासे इस में मैं डिटेल नहीं बताऊंगा क्योंकि मैंने विग्यापन में सारा डिटेल दे दिया है कि ओनलाइन आवेदन का form fill up कब से सुरू हो रहा है कब लाश डेट है आप लोग भी एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करके देख सकते हैं और किस-किस पदों के लिए कितना वहकेंसी वह भी मैंने अपने पिछले वीडियो में बता दिया है तो इस वीडियो मैं बस केवल उस टॉपिक पर बात करूँगा जिस टॉपिक पर इस विग्यापन में लिखा गया और जिसके करण हजारो छात्र इस form को fill up करने से वनचीत रह गया है तो यहां पर देख लें यहां पर जो है यहां पर एक dark color में important करके यहां पर नोट लिखा गया है दोस्तो इसे आप ध्यान से पढ़ लें यहाँ पर लिखा गए अभ्यार्थियों की सेक्षिनी की योग्यता अभ्यार्थियों का दिनाँग 11.2019 अथ्वा इसके पूर्व किसी माननेता प्राफ्थ विष्विद्याले से उसनातक परिच्छ या राज्य सरकार दौरा मानेता प्राप उसके समकच परिच्छा उतिर्ण होना अनिवार रहे है यहीं पे बहुत लोगों को confusion भी हो गया और जो लोग समझ रहे हैं यहाँ पे तो किलियर लिखा गया है कि आपका जो भी सनातक आप कियो होंगे वो परिच्छा आपको एक एक 2019 से पहले आपको उतिर्ण होना अनिवार रहे है अब यहाँ पे दो-तीन तरह का confusion निकल के आ रहा है कि सर मैं exam एक जनवरी 2019 से पहले दे चुका था लेकिन उसका result एक जनवरी के बाद आया तो क्या मैं form fill up कर सकता हूँ फिर कहा गया है कि बहुत लोग के साथ problem है कि सर online result पहले प्रकासित कर दिया गया है लेकिन offline मुझे बाद में तो कौन सा valid होगा तो यह सारा आपका confusion मैं दूर आज करने वाला हूँ दोस्तो तो चलिए सुरू करते हैं सबसे पहले यहां पर देख लेते हैं कि यहां पर date दे दिया गया जो अमूमन ऐसा होता नहीं है क्योंकि बहुत सारे जो बिग्यापन निकाले जाते हैं उसमें कहा जाता है कि आप लोग को certificate अगर आप exam दे चुके हैं अब यहां पर एक चीज और है बिग्यापन निकल रहा है अगस्त में आप निकाल रहा है अगस्त में और यहां पर असनातक करने के लिए आपको मांगा जा रहा है कि 1 जनवरी 2019 को अधवा उससे पहले आपको असना तक परिछा पास कर लेना अनिवार रहे है तो यह सर कैसे आप अगस्त में विग्यापन निकाल रहे हैं तो आप अगस्त क का टाइम देते कि अगस्त तक में आपको पास आउट हो जाना चाहिए या फिर सितंबर में या फिर इंटर्व्यू के टाइम आपको पास आउट का सर्टिफिकेट देना जरूरी है जो लोग नहीं दे पाएंगे उनको वंजित कर दिया जाएगा जोइनिंग से लेकिन यहां पर पहले ही लिख दिया गया है और यह साफ साफ इसका मतलब यह तै हो गया है कि आपके पास जो आप उतिर्ण कियोंगे अगर आप एक एक दोजार उन्निस को असना तक परिछा पास कर लियोंगे तो ही आप इस फॉर्म को अब फिलब तो कर सकते हैं लेकिन वहलीड होगा अगर आप एक्जाम भी निकाल लेते हैं कॉलिफाई भी कर जाते हैं तो वहां पर आपको हो सकता है कि जब डोकुमेंट्स वेरिफिकेशन हो तो वहां आपको चार्ट दिया जाएगा दोस्तो तो यह देखना अब दिल्च कि बहुत सारे चात्रों ने कॉंटक्ट करके कॉंटक्ट किया था कि सर ऐसा असा प्रोब्लम में सर क्या किया जाए तो इसमें चुकि यह नितिकत फैसला है तो यह आयोग के द्वारा ही लिया जाएगा तो चात्र एक वार सांतिपुर्ण धंसे मिलकर बात करें आयोग से त आते हैं सेसन तो हर तरह से जैसे मगद उनिवर्सिटी का जो पार्ट थर्ड का किये थे स्टुडेंट वो फिर उनका पंद्रफ फरवरी को रिजल्ट जारी किया पंद्रफ फरवरी 2019 को एक्जाम बहुत पहले ले लिया गया था सेसन भी लेट चल रहा था तो क्या उन्हें घुझाद उसनातक जो उतीरब्स करने का जो डेट दिया गया है यह अगर आपका बढ़ाकर अगस्त कर दिया जायं तो इसे हजारों छात्रों को बहुत फैदा मिलने वाली है दोस्तो तो अगर जो छात्र अपना जो मिलना चांत है या फिर जुडना चाथे तो इसके comment box में अपना जो group बना है उसका link दे सकते हैं जो छात्र जूड़ना चाहते हैं उस link के थुरू जिसके comment box में जाकर आप देख सकते हैं अगर वहाँ link है तो आप जूड़ सकते हैं कोई छातर अगर link दिये होंगे ग्रूप के लिए तो उस चातर अगर और कोई जूइन करना चाहते होंगे तो वह मेरे comment box में इस वीडियो के comment box में जाकर वहाँ से जूड़ सकते हैं दोस्तों कुछ शात्रों ने मुझे अपना mark sheet भी send किया तो वह मैं mark sheet भी दिखा देता हूं आप लों को ताकि देखकर आप समझ जाएं कि उनके साथ कितना बड़ा धोखा हो रहा है और मतलब कितना उनके साथ मुसीबत एक तो इस जो इनुवर्सिटी है वो लेट सेशन करवाता है उपर से जब बिग्यापन निकलता है बहकैंसी का तो यहां पे भी उनका जो graduation का जो डेट है पैच्छा उतीन का व वह मैं आपको दिखा देता हूँ यह बेज़े यहां पर तो किलियर साब पता नहीं चल रहा है लेकिन यहां पता चल रहा है यहां पर आप देख सकते हैं यह जो डेट है 15 फरवरी 2019 लिखा गया है और यह बोद गया यानि कि मगद यूनिवर्सिटी का यह है यह graduation जो डेट है इनका जो सर्टिफिकेट जो पास आउट डेट दिया गया है वह 15 फरवरी 2019 है जबकि यह एक्जाम बहुत पहले दे चुके थे लेकिन जो उतिर्ण का जो रिजल्ट निकला था वो इनका 15 फरवरी को निकला था दोस्तो और एक मगद इनिवर्सिटी का और है इनका भी 15 फरवरी यानि कि जो मगद इनिवर्सिटी में जो गेजिएट हुए है इस वार 2015-18 के सेशन में उनका रिजल्ट आपका 15 फरवरी 2019 को परकासित किया गया था गेजिएशन का यानि कि वो जो गेजिएट हुए थे तो उतिर्णता उनका जो था वो 15 फरवरी 2019 था दोस्तो और और ऐसा बिहार के बिभीन और बहुत सारे लोगों के साथ ऐसा हुआ है और कुछ इनिवर्सिटी और हैं जहां से लोग उतिर्ण किये हैं लेकिन उनका यही प्रोलम हो रहा है कि वो एक जनवरी 2019 के बाद उनका उतिर्ण हुए हैं और यहां पर यह नहीं मेंशन किया गया ह यहां पर लिखा गया है कि समकच परिछा उतिर्ण होना निवा रहा है तो चुकि अगर हम एक्जाम दिये हैं अब यहां पर कंफ्यूजन हो रहा है कि एक्जाम तो हम पहले दे दिये थे गेजूएशन का लेकिन रिजल्ट मेरा अगर फरवरी में आया है तो क्या हम फॉर् तक आपको क्या पता था कि आप उतिर्ण हुए है असना था कि आप फेल हो गया है एक्जाम में तो अगर तरक की बात करें तो उस हिसाब से इस तरक के हिसाब से आप वहां फे फॉर्म फिलप नहीं कर सकते हैं यानि कि आपको एड़ टाइम आफ इंटर्वियू डोकुमें लोग अपना परतिनिदी बनाए और जाएं उनसे बात करें अपना प्रॉलम रखें जो प्रॉलम हो रही है जिसके कारण तो छात्र परतिनिदी जाकर मिले आयोग से और मुझे उम्मीद है कि सरकार और आयोग इस टोपिक पर जरूर बात सुनेगी और सुधारा जा सकता है इस नोटिस को तो ये था वीडियो छात्रों के आगरा पर मैंने ये वीडियो बनाया है इस प्रॉलम को उठाया है देखते हैं छात्र कितने इसमें सक्सेस होते हैं जो बंचित रह गया है और सरकार क्या सुनती है सरकार क्या करती है और आयोग क्या करता है इस पर अब ऐसा होगा तो बहुत सारे हजारो चात्र इस एक्जाम से वंचीत हो जाएंगे एक्जाम दे भी दिये तो डोकुमेंट्स वहरिफिकेशन के समय उन्हें प्रॉलम हो जाएगा दोस्तों और यहां पर उमीद करते हैं कि आयोग इसके मैटर पर जरू संग्यान लेगा और कुछ नोटिस जारी करेगा तो चात्र भी अपने अस्तर से प्रयास कर रहे हैं तो अगर जो चात्र है तो कॉमेंट वॉक्स में अपना ग्रूप का जो लिंक है वो सेर कर दिजे और जो से जुड़ना चाते उस लिंक से डारेक्ट जुड सकते हैं दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आप लोग का बहुत बहुत सुक्रिया आपका दिन मंगल मैं हो धन्यवाद अगर आप इस चैनल पर नए है तो खिर्पया करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि कोई भी नए अपडेट आए तो उसका अगर मैं व